वेलकम गाइस, लाइक जो हमारा टॉपिक है आज हम कवर करेंगे policy based routing. Like first we guys understand like policy based routing हम क्यों यूज़ करते हैं। अगर मेरे पास अगर कोई routing की रिक्वायरमेंट आती है तो किस रिक्वायरमेंट को मैं फुलफिल कर सकता हूँ with the help of policy based routing. Okay, तो इस सिनेरियो में गाइज मेरे पास लाइक दो आईएसपी हैं, तो एक आईएसपी मेरा क्या है, प्राइमरी आईएसपी है, और एक आईएसपी को मैंने क्या बना रखा है, आईएसपी टू को मैंने क्या सेकेंडरी। तो इस केस में गाइस अगर आपके पास रिक्वायरमेंट आती है किसी स्पेसिफिक एक मशीन का ट्रैफिक, तो लेट्स से गाइस आपको होस्ट टू की जो मशीन है इसका ट्रैफिक है अगर आपको आईएसपी टू से भेजना है, और रेस्ट ऑफ मशीन का ट्रैफिक है आपको अगर आईएसपी वन से भेजना है, जो कि ऑलरेडी क्या अभी जा रहा है गाइज, ओके, क्योंकि as of now I S P one क्या आपका प्राइमरी आईएसपी है, तो जितनी भी आपकी लैन मशीन है सबका ट्रैफिक है आईएसपी वन से यार। लेकिन अगर आपको एक स्पेसिफिक होस्ट का ट्रैफिक अगर आपको आईएसपी टू से भेजना है तो इस केस में गाइज आपको नेटवर्क में source based routing कॉन्फ़िगर करनी पड़ेगी। इसीलिए गाइज बाय डिफॉल्ट routing का बिहेवियर क्या है, routing का बिहेवियर लाइक बाय डिफॉल्ट जितनी भी आपने routing पढ़ी है like O S P F, B G P और या ई आई जी आर पी या स्टैटिक routing, ये सारी क्या है डेस्टिनेशन बेस्ड routing है। तो इसीलिए अगर इस मशीन से अगर मैं इस पब्लिक आईपी को रीच करता हूँ तो जब ये ट्रैफिक गाइस इस मशीन से ये पहले हिट आएगी आपके गेटवे के पास, और गेटवे के पास यानी कि राउटर वन के पास, और राउटर वन पे जो आपका डिफ़ॉल्ट रूट पॉइंटेड है एज ऑफ नाउ ये आई एस पी वन की तरफ हो, क्योंकि जो जो जीरो जो, जो डिफ़ॉल्ट राउट है गाइस, क्योंकि ए डॉट ए डॉट के लिए मेरे पास क्या स्पेसिफिक रूट नहीं है, लेकिन जो मेरे पास डिफ़ॉल्ट रूट है वो पॉइंटेड है मेरा किसकी आई एस पी वन की तरफ। तो एज ऑफ नाउ जितनी भी लैन मशीन है सारी जो आपकी सारी लैन मशीन है उनका ट्रैफिक है गेटवे के पास आएगा और गेटवे से वो लीव कर जाएगा आई एस पी वन की तरफ। तो इन केस गाइज अगर आपको source based routing करनी है तो इस सिनेरियो में गाइज जो हमारी रिक्वायरमेंट थी स्पेसिफिक इस मशीन के लिए, जब ये ट्रैफिक इस राउटर के इस इंटरफेस को हिट करेगा तो यहाँ पे गाइज हम PBR कॉन्फ़िगर कर देंगे, पॉलिसी बेस्ड राउट। और PBR का गाइज लुकअप पहले चेकअप होता है, जो आपका जो नॉर्मल routing टेबल है उसका लुकअप बाद में चेक चेक होता है, ओके। तो इस केस में गाइज आप क्या करते हो, PBR क्या है, कंडीशन बेस्ड routing है, ओके। आप कंडीशन सेट कर दोगे जब ट्रैफिक आपके पास आएगा और सोर्स आईपी क्या है, ये आईपी एड्रेस होगा, तो आप नेक्स्ट हॉप आईपी सेट कर दोगे किसका, आई एस पी टू का, स्पेसिफिक इस सोर्स आईपी के लिए। तो ये जो policy based routing है ना सिर्फ Cisco राउटर पे, हर एक फायरवॉल पे, चाहे आप पोलोल्टो या Cisco ए एस सी या चेक पॉइंट, हर एक डिवाइस आजकल क्या है लेयर थ्री डिवाइस आपका पॉलिसी बेस्ड routing सपोर्ट। और ये आपको समझना पड़ेगा लाइक अगर आपके पास ऐसी रिक्वायरमेंट आती है स्पेसिफिक एक मशीन का या एक सबनेट का ट्रैफिक हमने नॉर्मल routing के बिहाफ पे फॉरवर्ड नहीं करना, हमें उसको किसी दूसरे डायरेक्शन की तरफ भेजना है, तो उस केस में गाइज आपको क्या है source based routing करनी पड़ेगी।
तो source based routing guys basically क्या है आपकी, क्या है PBR. तो इस सिनेरियो में गाइस लाइक जो आप PBR में क्या है ना सिर्फ आप सोर्स बेस्ड मतलब आप पर्टिकुलर डेस्टिनेशन आईपी के लिए भी कर सकते हो, मतलब डिफाइन कर सकते हो अगर पैकेट में स्पेसिफिक ये सोर्स आईपी है, स्पेसिफिक ये डेस्टिनेशन आईपी है, तो मेरा नेक्स्ट हॉप आईपी क्या होगा, कोई दूसरा रास्ता होगा जो कि आपका नॉर्मल राउटिंग टेबल बता रहा है उसके लिए नेक्स्ट हॉप आईपी इस केस में हमारा क्या ISP1 है, लेकिन PBR में हम जो हम आईपी नेक्स्ट हॉप सेट करेंगे ट्रैफिक हमारा क्या है उस तरफ जाए। तो इस केस में गाइस क्या आप प्रोटोकॉल भी, प्रोटोकॉल बेस्ड राउटिंग भी कर सकते हो। तो स्पेसिफिक अगर आपको HTTP traffic ISP1 से भेजना है, HTTPS traffic ISP2 से भेजना है, तो इस रिक्वायरमेंट को भी क्या आप फुलफिल कर सकते हो। हेयर गाइस लाइक जो हमारे पास अभी अगर मैं चेक कर रहा हूँ तो जो मेरा होस्ट वन है, अगर होस्ट वन से अगर मैं ट्रेस राउट ट्रेस राउट करता हूँ मेरे पब्लिक आईपी को, इसमें अगर मैं ट्रेस राउट करता हूँ 8.8.8 को, तो ये अगर आप देखो ये ट्रैफिक है आपका ISP1 की तरफ ही है। एंड सिमिलरली गाइस अगर मैं ISP2 से ट्रेस राउट करता हूँ तो इसका ट्रैफिक भी क्या है हमारा ISP1 से जा रहा है। एंड उसका रीज़न गाइस क्या है, अगर आप राउटर वन पे इसका राउटिंग टेबल चेक करोगे तो हमने क्या कर रखा है, जो डिफ़ॉल्ट हमारा रूट है वो हमने पॉइंट कर रखा है किसकी तरफ, ISP1 की तरफ। तो ये मेरा क्या है जो राउटिंग टेबल में, क्योंकि राउटिंग टेबल में क्या आपके बेस्ट पाथ इंस्टॉल होते हैं, तो as per the routing table जो मेरा ट्रैफिक है वो ISP1 की तरफ ही। तो इस केस में गाइस जो हमारे पास रिक्वायरमेंट आई है स्पेसिफिक एक मशीन का ट्रैफिक जब भी इंटरनेट की तरफ जाएगा तो ISP2 की तरफ जाना। तो इस केस में गाइस आप क्या करोगे, पहले आप लाइक ACL बनाओगे और ACL में क्या है जो आपकी कंडीशन है उसको मैच करवाओगे। So IP access list extended, और इसको मैं नंबर दे रहा हूँ let's say 105। And normally guys लेकिन इन द रियल वर्ल्ड मैं नेम ACL use करता हूँ क्योंकि नेम उस ACL का पर्पस बता देते। तो जो आप लाइक इस ACL को लाइक लेट्स से अगर आप PBR के लिए यूज़ कर रहे हो तो मे बी आप इस, इस ACL का नाम PBR समथिंग दोगे, ताकि लाइक जो न्यू इंजीनियर है या कोई दूसरा इंजीनियर है जब भी वो राउटर की कॉन्फ़िगरेशन चेक करेगा तो वो ACL का नाम देख के इसको समझेगा लाइक इस ACL का पर्पस क्या है, बेसिकली ये PBR में कॉल हो रखी है policy based routing में। उसके बाद यहाँ पे आप कंडीशन सेट करोगे लाइक परमिट IP होस्ट, तो यह गाइस यहाँ पे मैं IP कॉल करा रहा हूँ, दैट मीन्स क्या ऑल ट्रैफिक, तो स्पेसिफिक इस मशीन का ट्रैफिक विच इज़ IP क्या इसका 1.200, और गाइस यहाँ पे मैं डेस्टिनेशन कर रहा हूँ एनी, क्योंकि जो हमारे पास रिक्वायरमेंट थी हमने इस मशीन का ऑल ट्रैफिक हमें इसका ट्रैफिक सेंड करना था किसकी तरफ, ISP2 की तरफ। अगर आपको किसी स्पेसिफिक डेस्टिनेशन का करना है तो यहाँ पे आप होस्ट या सबनेट भी कॉल करा सकते हो। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, राउट मैप बनाना है। तो route map give a name कुछ भी दो, लेट्स से PBR, और उसके बाद परमिट सीक्वेंस नंबर 10 ओके।
देन गाइज आप क्या करोगे, इस ACL को आप इस पे यहाँ पे कॉल करा लोगे। So like match IP address, तो लाइक हमारे ACL का जो नंबर है 105, और उसके बाद गाइज क्या है आप एक्शन डिफाइन कर देते हो। तो ये जो आपका एक लाइक जो राउट मैप है ये इफ एल्स काम करता है। लाइक अगर ये आपकी स्टेटमेंट क्या मैच हो जाएगी तो उसके बाद आप डिफाइन करते हो एक्शन सेट। तो set IP next hop IP address which is ISP2, तो जिसका IP एड्रेस क्या है 2.2.1। एंड यू सी गाइस अगर आप शो राउट मैप करते हो तो ये आपका क्या है राउट मैप क्रिएट हो गया। तो ये राउट मैप में गाइस क्या है, लाइक ये इसका सीक्वेंस नंबर है 10। अगर इस ACL से ट्रैफिक मैच करेगा तो यहाँ पे गाइस आपको हिट काउंट भी देखेंगे, लेकिन मैं नेक्स्ट हॉप ट्रैफिक यानी कि इस ISP की तरफ मैं क्या कर दूंगा, मैं ट्रैफिक फॉरवर्ड कर दूंगा इस नेक्स्ट हॉप की तरफ। एंड बाय डिफॉल्ट गाइस जब भी आप राउट मैप क्रिएट करते हो तो राउट मैप के अंदर क्या है, लाइक जो लाइक ACL में क्या है, लास्ट ACL एंट्री क्या होती है, deny all. Similarly guys like इसके अंदर भी क्या है डिनाई ऑल, बट ये राउट मैप गाइज आप यूज़ कर रहे हो ट्रैफिक फॉरवर्ड करने के लिए। तो इस केस में गाइज अगर जो ट्रैफिक आपका इससे मैच करेगा वो क्या आपका policy based routing उस पर मतलब कॉन्फ़िगर होगी, और रेस्ट ऑफ ट्रैफिक मेरा क्या होगा, नॉर्मल फॉरवर्डिंग होगी, यानी कि नॉर्मल राउटिंग टेबल चेक करेगा। तो इस केस में guys once you configure the route map, इसको क्या आपको अप्लाई करना है। एंड मेक श्योर गाइज जो आपकी policy based routing है ये सिर्फ इनबाउंड डायरेक्शन ही काम करती है। तो दिस मीन्स गाइज लाइक जब ये मशीन इंटरनेट के लिए ट्रैफिक हिट करेगी तो इस इंटरफेस के लिए क्या है, ये आपका इनबाउंड ट्रैफिक है। तो आप इस इंटरफेस पे ये क्या है राउट मैप क्या करोगे, अप्लाई करोगे। ओके, तो इस केस में गाइज लाइक जो मेरा लैन इंटरफेस है which is gigabit zero Y one, IP policy route map और उसका नेम PBR। तो गाइज अगर आपको चेक करना है लाइक लेयर 3 प्रॉपर्टी से इंटरफेस की गीगाबिट जीरो वाई वन, तो ये इस इंटरफेस पे आपको पता चल जाएगा लाइक इस इंटरफेस के ऊपर policy based routing इनेबल है या डिसेबल है। So if you see here IP policy, yeah, so you see like policy routing is enabled using the route map, and this is the route map name. So let's say guys अभी मैं कर रहा हूँ, मैं debug कर रहा हूँ, debug like behind the scene I, if I show you ये policy based routing कैसे काम करती है, so debug IP policy तो अगर मैं दोबारा होस्ट टू से ट्रैफिक इनिशिएट करता हूँ eight dot eight dot eight, you see like guys इसका ट्रैफिक है I S P to से जाने लग गया, पहले I S P one से जा रहा था। And if you see guys like अगर आप इस राउटर के पास जब ट्रैफिक आया तो पॉलिसी क्या मेरी मैच होगी, और इस केस में गाइज जो मेरा नेक्स्ट हॉप आईपी था which is two dot two dot one, traffic इस तरफ जा रहा है। और अगर गाइज मैं होस्ट वन से ट्रैफिक इनिशिएट करता हूँ तो इस, इसका ट्रैफिक गाइज क्या है हमारा I S P one की तरफ जा रहा है, जो कि हमारा नॉर्मल routing बता रहा है, क्योंकि नॉर्मल routing में जो हमारा डिफ़ॉल्ट रूट सेट है वो I S P one की तरफ सेट है। तो गाइज अगर आप चेक करते हो लाइक अगर इस मशीन से यानी कि होस्ट वन से जब ट्रैफिक इनिशिएट हुआ तो इस डेस्टिनेशन के लिए तो हमारे पास क्या मैच नहीं है, तो इसके लिए गाइस मैं क्या करूँगा, मैं नॉर्मल फॉरवर्डिंग करूँगा। तो नॉर्मल फॉरवर्डिंग मीन्स क्या, मैं नॉर्मल routing टेबल चेक करूँगा अपना। तो क्योंकि as per the routing table आपका सारा इंटरनेट का ट्रैफिक I S P one की तरफ जाना चाहिए। तो इस केस में जो हमारे पास रिक्वायरमेंट थी स्पेसिफिक एक मशीन का ट्रैफिक क्या था, हमें I S P to की तरफ भेजना था और रेस्ट ऑफ मेरी मशीन का जो ट्रैफिक है वो बाय डिफ़ॉल्ट I S P one की तरफ जा ही रहा है। ओके, तो गाइस अगर आपके पास रिक्वायरमेंट आती है लाइक स्पेसिफिक इस मशीन का ट्रैफिक इस तरफ से भेजना है, तो उस केस में गाइस क्या है आपको Source Based Routing करनी पड़ेगी, which is also known, known as PBR, policy based routing. और as I told you guys, हर आपका लेयर थ्री डिवाइस चाहे फायरवॉल, हर राउटर या फायरवॉल क्या आपका PBR को क्या करता है, सपोर्ट। तो गाइस ऐसी आपके पास क्या रिक्वायरमेंट आती है, as I told you guys कोई आपको ये नहीं कहेगा अब यहाँ PBR configure कर दो। तो guys any question, any question up to this point?